हाइ फ्रेंजर जैसे आप सब pegar कैसी चल लिए आप लोगों की पड़ाई बिलकुल सईँच चलती होगी और जिनके एकजाम हो चुके उनके एकजाम भी बहुत होँगे और जिनका एकजाम भी होना बाची है उनके वी एकजाम भोत ही अच्छे जाएंगे तो देखो मेरे पास जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो हर एक वीडियो में एक कमेंट तो ऐसा होता ही है और बार बार एक ही क्यों सर पोचते हैं बहुत सारे स्टुडेंट्स की सर अब एक्जाम कब होगा अब नेट का एक्जाम कब होगा दिसंबर में होगा जनवरी में होगा फर्वरी में होगा मार्च में होगा या कब होगा ठीक है और बहुत से ने बोला कि सर एक बार उसके उपर एक वीडियो बना दो मेरे को कोल करके भी बोला है कि सर एक बार उसके उपर वीडियो बना दो जिससे हमें कंफर्म हो जाए तो देखो मैंने सोच लिया कि आज मैं उसके उपर एक वीडियो बना रहा हूँ तो सबसे पहले तो यदि आप चैनल पर नए हो तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राब कर लो वीडियो को लाइक कर दो और अपने सभी फ्रेंज के साथ सेयर कर दो देखो बारा तेरा नवंबर तक एक्जाम चलेगा ठीक है तेरा नवंबर तक एक्जाम चलेगा सोला सत्रा मतब बीस नवंबर से पहले पहले आंसर किया जाएगी 20 नवंबर से पहले पहले आंसर किया जाएगी और starting December या नवंबर के end में तो ये मान के चलो कि December 1 December की आज़ पास हमारा result आजाएगा या तो एक दो दिन बाद में या एक दो दिन पहले लेकिन December starting में हमारा result आ चुका होगा ठीक है तो जो ये जून वाला नेट जारफ का एक्जाम है इसका प्रोसेस कतम हो जाएगा दिसमबर तक अब उसके बाद में दो कंडिशन बसती है देखो नेट का रूल है आप सब भी को पता है साल में दो बार होता है एक बार जून में एक बार दिसमबर में अब जून के एक्जाम के लिए टोटल साथ महीने का टाइम बसता है जनवरी फरवरी मार्च अप्रेल मई जून छे महीने तो जनवरी से लेकर जून तक और एक महीना दिसमबर टोटल साथ महीने का टाइम बसता है जून वाले एक्जाम के लिए अब इस साथ महीने के प्रियर्ड में दो एक्जाम तो होने सकते नेट के क्योंकि देखो एक महीने के आसपास तो फॉर्म जो भनने का टाइम होता है वो चलता है एक महीने तक फॉर्म बरे जाता है तो एक महीना तो वह वाटा दो यदि दो एक्जाम करवाता है साथ महीने में तो दो महीने तो वह वाटा दो बते पांच महीने इसके लावा एक और होता है रूल जो बिल्कुल पहले से चला रहा है regular follow करता है और ऐसा होता भी है कि जिस दिन form की last day होती है उससे साथ दिन बाद में एक्जाम होता है form की last day के साथ दिन बाद में एक्जाम होता है ठीक है तो दोनों में ये process हो तो चार महीने ये खटा दो ठीक है साथ साथ दिन की तयारी के लिए मिलेंगे तो चार महीने ये हटाया दो महीने form के हटाए 6 महीने 10-10 दिन यदि exam चलता है तो 20 दिन ये हटा दो और इसके अलावा answer की भी आयती है result भी आता है और बीच में थोड़ा time period भी लेता है ये लोग ठीक है तो overall जो 7 महीने का time period है इसमें 2 exam कभी भी नहीं हो सकते 2 बार exam किसी भी हाल में बार морdy आता है नहीं हो सकता थीक है तो जो अब exam है वो जून में ही होगा ठीक है क्यूंकि ये मार्च अपरेल में करवाते हैं तो फिर आगे का schedule बगडता है suppose that ये अपरेल में exam करवाते हैं तो फिर जून वाला exam नहीं हो पाता फिर December ये exam होगा साल में 2 exam ही होंगे अगली साल केवल 2 exam ही होंगे ठीक है तो overall ये है कि ये इस साल का तो schedule विगड़ चुक है इसमें ये भी कुछ नहीं कर सकते हैं हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन जो अगली साल वाला 2021 का जो schedule है June और December वाला उसको वो बिल्कुल भी बदलना नहीं चाहेंगे तो इसलिए जो एक्जाम है वो अब जोन में होगा उससे पहले नहीं होगा ठीक है? दूसरी बात अब डिपेंड करता है कि भाई जो 6% नेट पास करते थे 1% के आज़ पास जै़ पास करते थे जब साल में दो बार एक्जाम होता था तब ये रेश्चो रहता था अब भी तक उन्होंने कोई नोटिपिकेसन ही डला कि साल में केवली एक बार हो रहा है तो जो नेट का परसेंट है उसको बढ़ाएंगे या गठाएंगे या उतना ही रखेंगे नए उन्होंने ज़रफ के रिलेटेड को इनफोर्मेशन दी तो बैस्ट रहे या दि साल में एक बार ही नेट करवा रहे हैं तो जो नेट का जो पासिंग का जो रेश्चो उसको थोड़ा बढ़ा दिया जाए ज़रफ के रहेश्चो को भी थोड़ा बढ़ा दिया जाए ज़रफ को एक पॉइंट छै या दो के आज पास कर दिया जाए दो नहीं कर दे तो एक पॉइंट छै तो करना ही चाहिए एक पॉइंट पास करना चाहिए लेकिन थोड़ा बहुत बढ़ाना चाहिए और ऐसे ही जो net का ratio है वो 6% का है तो भाई 12% नहीं कर सकते हूँ तो 8-9 कुछ तो बढ़ाओ कुछ तो बढ़ाओ तो अब यह इनके उपर depend करता है कि यह बढ़ाते हैं या फिर वो 6% 1% का ratio रखते हैं ठीक है उसके अलावा अपकी बार देखो मेरे पास कितने कंडिडेट जुड़े वे थे मेरे paid group में देखो first paper के लिए 180 कंडिडेट थे और first paper और geography दोनों के लिए 116 कंडिडेट थे ठीक है जो मेरे paid group हैं जहां पर मैं pay लेता हूं उनमें total 296 कंडिडेट जुड़े थे अब देखते हैं कि कितने लोगों का जरफ होता है कितने लोगों का net होता है ठीक है यह मेरा पहला group था मेरी first exam था मेरा यह तो देखते हैं result मेरा कैसा रहता है अपकी बार आसा है कि बहुत अच चार्ज रहता है बिल्कुल नामातर बहुत ही कम चार्ज रहता है तो दोस्तों अब मैं जो जून वाला जो भी exam होगा आगे जून में लेता है या पहले लेता है मेरे साफ से तो जून में होगा तो उस exam के लिए मैं 20 नौंबर से batch start कर रहा हूं 20 नौंबर से classes शुरू हो ज जाएंगी तो यदि आप मेरे paid classes में जुनना चाते हो अपना जैरफ निकालना चाते हो अपकी अपना net निकालना चाते हो तो मेरा paid classes जोन कर लो जोग्रोफी के लिए यदि जोग्रोफी से हो तो other subject से हो तो first paper के लिए ठीक है तो यदि आप first paper से के लिए जोन करना चाहो तो फ्रस्ट पेपर के लिए जोइन कर लो दोनों पेपरों के लिए जोइन करना जाओ तो दोनों के लिए जोइन कर लो फीस बिलकुल ना मातर बिलकुल ना मातर फीस सबसे कम फीस है और सबसे बेस्ट कंटेंट मिलेगा आपको ठीक है यह मेरा पूरा कॉन्फिडेंस है दूसरी मेरी regular classes चलते रहेंगी first paper की 2 class चलती है geography की 2 class चलती है morning में first paper or geography के quiz चलती है पांस-पांस के उसनों की 10-10 के उसनों की वो condition पर depend करती है 5 question की Qs रहते है 10 question की Qs ठीक है तो Qs regular चलेंगी मेरी permanent चलेंगी सदा चलेंगी Qs geography की Qs भी regular चलेंगी first paper की Qs भी regular चलेंगी जिसमें मैं सभी unit के 1-1 question लेता हूँ ठीक है तो यदि आप अगले वाले exam में अपना बहुत स्यांदर वाले score करना चाते हो giraffe निकालना चाते हो net निकालना चाते हो net का तो हमारा target मतलू आप net का तो target हटा दो target लो giraffe तो यदि आप अगले exam में giraffe निकालना चाते हो उसमें भी भूत स्यांदर वाले score करना चाते हो तो मेरा paid course जरूर जोइन करें complete syllabus कराऊंगा जोग रोफी का भी complete syllabus कराऊंगा objective, desk, creative दोनो टाइप से first paper का भी complete syllabus कराऊंगा objective, desk, creative दोनो टाइप से मतलब overall वो सारा content प्रोवाइड करऊंगा जिससे आप अच्छा score कर पाएं ठीक है तो अब भी starting में मैंने fees बहुत ही कम रखी है बिलकुल नामातर fees है और भी कम है जितनी मेरी average fees रहेगी उससे भी कम fees रखी है मैंने starting में तो आप मेरी paid class जोइन कर सकते हो तो उसके लिए आप मेरे contact number है 7891350470 781 350470 और ये number इसी video के description में भी लिखे हुए तो वहाँ से आप मेरे को call कर सकते हो मेरे permanent number है मेरे whatsapp number है मेरे से chat भी कर सकते हो मेरे को call भी कर सकते हो और new batch जोइन कर सकते हो बिल्कुल ना मातरफिस है ठीक है और अपना giraffe निकालो आपकी बार नहीं निकलता है तो अगली बार निकालो अगली बार तो निकाली दो 100% ठीक है तो सभी के सभी जो giraffe करना चाते है बहुत अच्छा score करना चाते है मेरे classes जोइन करें ठीक है ठीक्स देखने के लिए सभी को जिसको जोइन करना है वो मेरे से कॉल कर सकता है WhatsApp पर चैट कर सकता है ठीक है बाई